Hello to all my divine soul family. Permanent union के बारे में आज बात करेंगे और बहुत सारे चेंजेस वो भी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं बता दूँ, अगस्त के फर्स्ट वीक से हमारे गुरुकुल का सेकंड कोर्स स्टार्ट हो रहा है सेकंड बैचेस के लिए। इसमें जो पहले के स्टूडेंट्स थे वो भी है और न्यू स्टूडेंट्स भी ऐड हो रहे हैं। ओल्ड स्टूडेंट्स से और कोई चार्जेस नहीं लिया जाएगा। न्यू हम जो भी सीख रहे हैं डे बाय डे पुराने स्टूडेंट्स को मिलेगा। न्यू स्टूडेंट्स को जो ओल्ड स्टूडेंट्स हैं वो अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, वो भी टीचिंग देंगे और मैं भी। तो इस तरीके से हम गुरुकुल को लेके, यानी नॉलेज को सही दिशा में लेके चल रहे हैं। तो बहुत इम्पोर्टेंट है रीयूनियन और नॉलेज, वो मैं आगे बताऊंगी। तो गुरुकुल में जो जो इंटरेस्टेड है वो अवश्य आए, क्योंकि जो बहुत बड़े चेंजेस होने जा रहे हैं ना, वो सिर्फ कब डीएम मिलेंगे कब डीएम मिलेंगे करोगे तो पॉसिबल नहीं है। टू बी ऑनेस्ट, बहुत सारे चीज़ें बहुत कोर में जाके समझना है, अंडरस्टैंडिंग आना है, एबिलिटी आना है। देखिए, जब कुछ बहुत बड़ा चेंजेस होते हैं ना, तो हमें भी उस सिचुएशन के हिसाब से अपने आप में परिवर्तन लाना ज़रूरी है। तो आज इस गुरुकुल के माध्यम से हम आपसे कनेक्ट करेंगे। आपके जो भी छोटे-छोटे समस्याएं हैं वो आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकोगे, प्लस क्लासेस लोगे। टेक्निकली जो ब्लॉकेजेस वगैरह किस तरह से रिमूव कर सकते हैं हमारे बॉडी से, माइंड से एंड सोल से, वो प्रोसेस आपको बताया जाएगा। तो इसमें मैंने ऑलरेडी, अ, क्लास करके इन स्टूडेंट्स को तैयार किया है, काफ़ी, अ, अच्छे पोजीशन में आए हैं जो एकदम बहुत फ्रस्ट्रेटेड और बहुत ही भयानक पोजीशन में थे। आज ग्रेस ऑफ गॉड, गॉड के कृपा से वो लोग एक अच्छे स्टेबल और अच्छे पोजीशन में हैं, शांत है, सीख रहे हैं, लर्निंग में चल रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। अगर हम सतयुग में प्रवेश कर रहे हैं तो सतयुग के बारे में और हमारे जो अब तक के लर्निंग था, इसका जो पूरी चेंज होने वाली है, ये हमें सीखना ज़रूरी है, क्योंकि हम आगे कैसे लीड कर पाएंगे, क्योंकि हम एक कम्प्लीटली डिफरेंट जोन में जाने वाले हैं।
तो हमें सीखना है। जैसे आप सब जानते हो, जब भी कुछ जानना होता है, क्वेश्चन होता है जो मुझे गूगल में नहीं मिलते हैं या किसी और गुरु के पास नहीं मिलते हैं, सीधा बैठ जाती हूँ, सखा को बोलती हूँ बताओ आंसर तो, और मुझे आंसर्स मिलते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से मैं आगे के नॉलेज आप तक फॉरवर्ड कर सकती हूँ। तो ऐसा नहीं कि बहुत अमाउंट, ह्यूज अमाउंट डाल के आपको एडमिशन लेना है, बहुत लो प्राइस है, नॉर्मल है, बिकॉज हम जो मेहनत करेंगे, दो-दो घंटे का एक एक क्लास रहेगा, प्लस आपको व्हाट्सएप पे जो ग्रुप होंगे उसमें टास्क दिया जाएगा, प्रोजेक्ट्स दिया जाएगा, फिर हम ग्रुप डिस्कस करेंगे, फिर हम आ, कुछ नया मेडिटेशन है, नया कुछ चेंजेस है, वो सारे चीज़ें आपको गाइड किया जाएगा। तो इसलिए मैं बोलती हूँ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप गुरुकुल ज्वाइन कर ले और शांति से आगे बढ़े। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ी चेंजेस और बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। जी हाँ दोस्तों, 2025 में एक बहुत बड़ी चेंजेस होने वाली है, ठीक है, मदर अर्थ पर। आज तो साइंटिस्ट ने भी डिक्लेयर कर दिया, साइंस ने भी सोलर फ्लेयर के बारे में बता दिया, और यही चीज़ हमारे आध्यात्मिक जगत में भी था कि एक बहुत बड़ा विनाश हो सकता है। तो हमने जो लास्ट वीडियो, लास्ट जो मेडिटेशन बनाया था कि विनाश कब आते हैं, हम जानते हैं, साइंस को लगता है ठीक है ये प्लानिटरी सिस्टम है, ये 11 साल में चेंज हुआ है, ऐसा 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 ऐसा, ठीक है, लेकिन हमें पता है अगर डिवाइन चाहे तो डिवाइन एक चुटकी में बहुत कुछ चेंज कर सकते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, एक बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं। जब जब अधर्म बढ़ जाता है, जब जब पाप बढ़ जाते हैं, श्री कृष्ण आ जाते हैं कोई भी रूप लेके, ठीक है। तो उनके जो आप अवतार सेल्फ्स देखोगे, जैसे शुरू से बड़ा अवतार हो गए, मत्स्य अवतार हो गए, ठीक है, वामन अवतार हो गए, तो ये रेवोल्यूशनरी एक चेंजेस बताते हैं कि कैसे कैसे समय के साथ साथ ह्यूमन के बदलाव आए हैं, ह्यूमन में चेंजेस आए हैं, ठीक है। होमोसेपियंस के बारे में आप जानते ही हो। तो ये जो प्रजाति थे वो धीरे धीरे आज हम एक रेवोल्यूशन के साथ इवॉल्व हुए हैं, इवॉल्व होके हम लोग आज मनुष्य, आज जो हमारे चेंजेस आने वाले हैं, हो सकता है हम और डिफरेंट कुछ बने, डिफरेंट ही बनेंगे, बिकॉज जैसे हम बोल रहे हैं फाइव डी कॉन्शियसनेस के साथ हम कनेक्ट होंगे तो हमारे बॉडी, हमारे सारे चीज़ें चेंजेस तो लाएंगे, क्योंकि हम इटर्नल होने वाले हैं, हम कभी मरेंगे ही नहीं, डेथ ही नहीं आएगा, ये साइकिल ब्रेक करके हम निकलने वाले हैं।
तो हम एजुकेशन ले रहे हैं, हमें एजुकेशन देना है। हम रोज वीडियो बना रहे हैं, divine brothers and soul sisters हैं जो ऑलरेडी बहुत बड़े बड़े चैनल्स हैं जो अच्छे से सबको नॉलेज दे रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सब सिखाना चाह रहे हैं कि आपको इवॉल्व होना है, आपको इवॉल्व करके आगे जाना है, क्योंकि हम न्यू अर्थ में प्रवेश करेंगे। तो न्यू अर्थ के साथ साथ हमें उसके जैसे बनना है। तो अगर आज आप में कुछ कमी है, आप में नॉलेज नहीं है, तो आप जो अभी नेक्स्ट चेंजेस आएंगे, जैसे ट्वेंटी फोर्थ में वैज्ञानिकों का कहना है बहुत बड़ी सुनामी आएंगे, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ में, और उसमें कई शहर डिस्ट्रॉय हो सकते हैं। साथ ही साथ ट्वेंटी फिफ्थ में सोलर फ्लेयर का जो बड़ा प्रभाव पड़ेगा, तो वो सैटेलाइट्स वगैरह जितने भी हैं ना धरती माँ के ऑर्बिट पे जो घूम रहे या तो इंटरनेट वगैरह सब दहस करने वाले हैं। क्योंकि हम अगर दूसरे एंगल से देखें तो ये नेचुरल है, ग्यारह साल में, कई सालों में, पाँच हज़ार साइकिल में एक बार चेंजेस होते हैं, लेकिन इस बार का जो चेंजेस है ना, ये सबसे बड़ा है, भयानक है। अच्छा, अगर फिर हम देखें डिवाइन फादर मदर के तरफ से, तो हाँ, धरती माँ के ऊपर ये सारे चीज़ें जो हो रहा है धरती माँ के बर्दाश्त के बाहर है। प्रेम की कमी हो गई, और जिस तरीके से, जिस कारण से डिवाइन ने ये यूनिवर्स को रचे थे, वो कारण ही धीरे धीरे लुप्त हो रहा है। जाहिर सी बात है, पिता रुद्र रूप लेंगे ही, लेकिन ऐसा नहीं है कि सबको मार डालेंगे, जलाएंगे। लेकिन जब ऐसे सिचुएशन आएगा, ठीक है, ऐसे सिचुएशन जब आएगा, नुकसान तो बहुत लोगों के होने वाले हैं, बहुत सारे चीज़ें बदल जाने वाले हैं। तो ये तूफान तो आएंगे, टाल तो नहीं सकते। हाँ, कुछ कम हो सकता है अगर हम सब प्रे करते हैं और अच्छे से ह्यूमैनिटी को सर्व करते हैं, बहुत अच्छे से इनर वर्क करके एनर्जी को और हाई करते हैं, तो शायद हो गए, लेकिन इतना पॉसिबल नहीं हो रहा है। अल्टीमेट धक्का तो देना ही पड़ेगा डिवाइन को। तो 25 में परमानेंट रियूनियन हो जाएंगे, बहुत नहीं, सबकी, सबकी जो भी ट्विन फ्लेम जर्नी में है, 25 में सबकी रियूनियन पक्की है, ठीक है। आज के डेट में लिख लीजिए, हंड्रेड परसेंट पक्की है। ट्वेंटी फिफ्थ में कंफर्म रियूनियन हो जाएंगे। लेकिन रियूनियन होने के लिए क्या आप सज्ज हो? क्या आप नॉलेजेबल हो? क्या आपके अंदर से वो सारे गंदगी क्लीन हो चुके हैं? क्या आप अपने हायर सेल्फ से कंप्लीट कनेक्ट हो चुके हो? क्या आप डिवाइन से कनेक्टेड हो?
अगर ये सारी चीज़ें आपके साथ हो चुकी हैं, आप परमानंद में पहुंच चुके हो, तो परमानेंट रियूनियन कंफर्म, शादी कंफर्म, ठीक है। तो तैयारी तो अच्छे से करना है। अब जो सिस्टर्स मुझे बोलते हैं कि दीदी फाइनेंशियल कंडीशन आप तो जानते ही हो, नहीं है, ये है, तो डिवाइन ने मुझे सजेस्ट किया तो मैंने सारे मेडिटेशन बना के दे दिया कि आप प्रैक्टिस करो, सीखो, हील करो और तैयारी करो, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाओ, फ्री है, एक के बाद एक शुरू करो और देखो अगर उससे आपका काम हो जाता है बहुत अच्छी बात है, आप मेडिटेशन करो, आपको पैसे खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप मेडिटेशन ही नहीं कर पा रहे हो, या आपके कनेक्शन ही नहीं बैठ रहे हैं, या आपके अंदर जो ओवर थिंकिंग के सिचुएशन चल रहे हैं वो ठीक ही नहीं हो रहा है, तब तो आपको प्रॉपर गाइडेंस लेना ही पड़ेगा ना। क्योंकि आप किसी से जाके कुछ कर लोगे, किसी अलग मेडिटेशन को कर लोगे, बिना गुरु के आप कुछ भी कर लोगे उठा के इधर से उधर से उधर से उधर से, तो क्या होगा, लूप में फंस के गोल गोल घूमोगे। आपको जो सिस्टर से कनेक्शन फील हो, आप उनको गुरु बनाओ, उनसे कनेक्ट करो, शिक्षा लो, लेकिन सीखो ज़रूर, क्योंकि चेंजेस तो बहुत बड़े आने वाले हैं। अगर आपको अच्छा लगता है, मेरे गुरुकुल में आप सबके वेलकम है, स्वागत है। उसमें डांस से लेके हर चीज़ मैं अवश्य बहुत प्यार से सिखाऊंगी, और अब जो सिस्टर्स ऑलरेडी गुरुकुल में है, जो सीख चुके हैं, वो भी आपको हेल्प करेंगे। तो इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और हम new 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 knowledge को और गेन करेंगे, ताकि हम भविष्य में जिस दिशा में जा रहे हैं, ठीक है, वहाँ उस लाइफ को जो एवोल्यूशन होंगे, जो हमारे न्यू जनरेशन होंगे वहाँ पे, उनको भी तो सही शिक्षा देंगे। अलजेब्रा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वहाँ पे। हम लोगों को सिखाया गया अलजेब्रा, आप बोलो कितने लोगों का काम आए, बट हम पढ़े, रट्टा मारने के लिए हमें जो हिस्ट्री पढ़ाए गए, लिख के आए, ठीक है, ठीक ठाक रिजल्ट किए, हमारी लाइफ चली, हम पढ़ाई किए। लेकिन क्या आने वाले सतयुग में या फाइव डी कॉन्शियसनेस में ये एजुकेशन काम पे आने वाले हैं? तो न्यू सीखना है, बहुत कुछ सीखना है और बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी आएंगे, ऐसा नहीं है। ये तो हमारे एजुकेशन है ही जो हमने स्कूल कॉलेज में सीखा, लेकिन साथ में जो हम स्पिरिचुअलिटी के लर्निंग लेते जा रहे हैं, जो हमारे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होते जा रहे हैं, ये भी तो इम्पोर्टेंट होने वाले हैं।
तो सीखना बहुत ज़रूरी है, सही लर्निंग लेना बहुत ज़रूरी है और आगे बढ़ना, खुद को सही तरीके से इवॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। जैसे दोस्तों, समय कम है और बहुत सारे लोगों को टीचिंग भी देना पड़ेगा। खुद को इवॉल्व कीजिए, सीखिए और जल्द से जल्द permanent union अवश्य अचीव कीजिए। ऑन ऑफ सिचुएशन में मत भटकिए, मत खुद को सोचिए कि क्या होने वाला है, कैसे मिलने वाला है। आपके अदर हाफ आपको ही मिलेंगे, लेकिन कब? जब आप तैयार होंगे पूरी तरह से। तो यहाँ पे डिवाइन फेमिनाइन लीड कर रहे हैं और डिवाइन फेमिनाइन को ही अपने आप को इवॉल्व करना है। मस्कुलाइन अपने आप होते हैं, तो बहुत अच्छे से चेंजेस आते हैं अंदर से अगर आप काम करोगे। तो बाहरी दुनिया में एनर्जी चेकिंग और ये सब बंद करें और शांति से स्टडी करें, रिसर्च करें और इवॉल्व करें। Thank you so much, love you all, God bless you all.